करनाटक चुनाओं में बजरंग दल चर्चा के केंदर में पीएम मोदी ने भी अब इस घमसान में अपनी डुप की लगा दी क्योंकि कॉंग्रेस गोशना पत्र में इस बार बैन लगाने का जिक्र कर चुकी है ऐसा पहली बार नहीं है जब बजरंग दल को बैन करनी की मांग की गई इससे पहले भी कई ऐसे मौके आये जब बजरंग दल पर बैन लगाने की बात गई गई लेकिन ये दल चर्चाओं के बीच अपनी उपस्तिती धर्च कराता रहा है बजरंग दल के तमाम लोग आरेसिस से तुलना करते हैं क्यूंकि दोनों संगठन बीजेपी के लिए काम करते हैं लेकिन दोनों में जमीन आसमान कंतर है न सिर्फ दोनों की उम्र का बलकि दोनों के काम करने का और काम के तरीके का भी नमस्कार मैं हूं कुंदी दिवेदी और आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी करनाटक में बीजेबी और कॉंग्रेस आमने सामने है जमीनी मुद्दों के इतर चर्चा बजरंग बली और बजरंग दल की है बात यहां तक पहुच गई है कि बजरंग दल को बैन कर दिया जाए इससे पहले RSS के लिए भी यही कहा जाता रहा है कॉंग्रेस अब इस बार बजरंग दल को लेकर हमलावर है ऐसे में सवाल है कि आखिर क्या वज़य है कि RSS के बाद बजरंग दल के लिए भी बैन की मांग उठाई जा रही है दरसल राश्टी स्वैम सेव और संग की तरह ही हिंदुत के मुद्दे पर मुखर बजरंग दल का अपनाएक इत्यास बजरंग दल के काम करने का इस्टाई और संगठन की संरचना भी संग से काफी हद तक अलग है या यूँ कहें कि बजरंग दल गर्व दल की रूप में कहमाना जाता है इसलिए इसकी तुलना सिमी और पियाफाई जैसे आतंग की संगठनों से भी हो चुकी है इस बार करनाटक में कॉंग्रेस ने इसी को आधार बना कर बजरंग दल पर बैन लगाने की घोशना की है कॉंग्रेस का कहना है कि बजरंग दल के कारिकरता नफरत और हिंसा बढ़ाने के लिए काम करते हैं बजरंग दल पर बैन करने की वादे के वीच संगठन के कामकाज, विवादों के किस्से और इसके इतिहास के वारे में भी जानना बहुत जरूरी है भारत में बजरंग दल के स्थापना 1984 में हुए उस वक्त राष्टिय स्वयम सेवक संग और विश्यो हिंदू परिशद जैसे संगठन देश में इस्थाफित हो चुके थे गठन के बाद बजरंग दल ने हिंदूत के मुद्देव को खूब थार दी वी जेपी और आरेसेस ने एक तरफ राम मंदिर के मुद्दे को देश भर में छेड़ दिया 1984 से पहले जो काम विश्यो हिंदू परसद और संग नहीं कर पाए उसे बजरंग दल ने जोर शोर से किया बजरंग दल की स्थापना विने कटियार ने की थी इसके स्थापना का मुख उदेश ये वताया गया था कि मठ और मंदिरों में जो कबज़ा हुआ है उसे हटाने के लिए इसका गठन किया गया है कटियार के मुताबिक बजरंग दल की शुरुआत में राम मंदिर और बाबरी मस्जिद मामले पर फूकस करने के लिए था ये रत राम मंदिर नर्मार के लिए निकला था और प्रशासन ने यूपी में सुरक्षा देने से साफिंकार कर दिया था जिसके बाद विने कटियार ने बजरंग दल की एक इकाई गठित की और उसे इसकी सुरक्षा में लगा दिया संग वहीं किसी को भी ऐसे काम में शामिल होने से बसता रहा है जिसे बैन का खत्रा रहा हो लेकिन हिंदुतों के मुद्दे को आगे बढ़ाना था माना जाता है कि विश्व हिंदु परसद ने अपने यूवा इकाई बजरंग दल का गठन किया अब बात आती है संग से इसके अलग कारप्रना लिकी तो 1950 के बाद जब राष्टी स्वयम सेव पर से बैन हटा तब संग ने एक समिधान बना कर सरकार को दिया इसमें संग के कामकाज पदाधिकारियों के चैन के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई थी संग में कारवाहक तोर पर सरकारवाहक शक्तिसाली होते हैं जिसका हर एक तीन साल में चुना किया जाता है जबकि विश्यो हिंदी परिशत का अंतरिक संगठन होनी की वज़े से बजरंग दल के पास कामकाज और संगठन संरचना का अपना कोई लिखित सम्धान आज तक नहीं बजरंग दल में मौकिक तौर पर ही नियूक्तियां की जाती हैं वहीं राष्टिय स्वयम सेयोक संग बड़े-बड़े मुद्दों पर हिंदुत के प्रतनिधुत के तौर पर अपना विचार रखती है संग के कारेकरता इस विचार को समाज की बीच अलग-अलग माध्यों के जरियन ले जाते हैं बजरंग दल छोटे-चुटे मुद्दे जैसे इसाईयों के बढ़ते असर धार्मिक इस्थलों का नवीनी करण आदी मुद्दों पर काम करती है बजरंग दल गौर अच्छा के लिए जमीन पर काम करने का दावा तक करती है वहीं दूसरी तरफ आरेसेस आम तौर पर विजय अदश्मी और हिंदू नवर्स पर रत संचलन करती है इसमें आरेसेस के कारिकरता अपने इलाके में कतार बद्ध तरीके से साणकों पर घूमते हैं इसी संग का शक्ति प्रदर्शन भी कहा जाता है इसके अलग दूसरी तरफ बजरंग दल साल में 6 बार अखंड भारत दिवस 14 अगस्त हरुमान जयनती चैत पूर्णिमा राम नौमी चैत नौमी हुतातमाय दिवस 20 अक्टूबर से 2 नौमबर शौरि दिवस 6 दिसंबर और साहसिक दिवस सावल शुक्ल पक्च पर जुलूस निकालती है राजनीतिक और सामाजिक संगटनों का कहना है कि बजरंग दल के जुलूस निकालने के तरीके की वज़े से देश में कई बार सांपरदाइक महौल खराब होता है और कई जगों पर इसकी वज़े से हिंसा हो चुकी है आरिसस कारिकरताओं का अपना एक अलग ड्रेस कोड भी है वर्तमान में संग के कारिकरता भूरे रंग की पतलून के साथ वाइट कलर का शर्ट पहनते हैं संग ने 2011 में बिल्ट में भी बड़ा बदलाओ किया था उस समय चमडे के बिल्ट की जगे कृतिम बिल्ट को सुईक किया गया था बजरंग दल कारिकरताओं का यूं तो कोई ड्रेस कोड नहीं है हालां कि कारिकरता बजरंग दल लिखी हुई पट्टी का उपयोग कंधे और सिर पर डालने के लिए जड़ लूर करते हैं इसके विवादों की बात करें तो मद्द प्रदेश में पूर्वद स इसके बाद उन्होंने बजरंग दल पर भी बैन लगाने की मांगी थी 1999 में दिग्विजे सिंग ने इसके लिए बकाइदा केंदर की अटल भिहारी सरकार को पत्र भी लिखा था इसके अलावा साल 2002 में जब गुजरात में दंगे हुए तब भी बजरंग दल का नाम सामने आया था बजरंग दल के बाबू बजरंगी को नरोधा पाटिया और नरोधा गाम मामले में मुख आरोपी बनाया था बजरंग दल के कई कारिकरताओं पर हिंसा भड़काने के केश दर्ज किये लेकिन हाली में नरोधा पाटिया वाले मामले में सभी को बरी कर दिया गया है वहीं 1999 में और इशा में त्यों जहर में आउस्ट्रेलिया के मिशनरी काम करने के लिए आए फादर इस्टेन और उनके दो नावालिक बच्चों को जला कर मार देने की घटना हुई था इस हात्य कंड में भी बजरंग दल के लोगों का नाम आया था इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ नमस्कार